अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्कोप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहली जो खबर दोस्तों आ रही है वो एचएमसी की तरफ से आ रही है, यानी हमद मेडिकल कॉरपोरेशन की तरफ से आ रही है। तो हमद मेडिकल कॉरपोरेशन की तरफ से दोस्तों ये अनाउंसमेंट किया गया है और सभी लोगों को दोस्तों ये इत्तला किया गया है कि जल्दी से जल्दी आप लोग विंटर जो वैक्सीन है वो आप ले लें। तो साथियों, ये वैक्सीन जो है हर ठंडे के टाइम पे दोस्तों लोगों को दिया जाता है, जिनकी उम्र छः साल या छः साल से ज़्यादा है तो ये वैक्सीन को आप लोग ले सकते हैं। इन्फ्लुएंजा वैक्सीन इसे कहा जाता है। तो ये दोस्तों कतर में जितने लोग भी वहाँ पे आप जितने वहाँ पे गवर्नमेंटल वहाँ पे जितने भी वहाँ पे वैक्सीनेशन सेंटर है वहाँ पे आपको ये वैक्सीन मिल जाएगी। तो हमद मेडिकल कॉरपोरेशन की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया है क्योंकि अभी विंटर सीजन आने वाला है, इसी को लेकर अनाउंसमेंट ये किया गया। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है, लगभग सौ क्लिनिक दोस्तों अवेलेबल। फीफा वर्ल्ड कप दोस्तों आप लोगों को जैसा कि पता है कि स्टार्ट होने वाला है, तो फीफा वर्ल्ड कप को लेकर बहुत सारी तैयारियां की जा रही है। तो एमओपीएच की तरफ से यानी मिनिस्ट्री ऑफ पब्लिक हेल्थ की तरफ से भी अपनी तैयारियां पूरी तरह से दोस्तों एमओपीएच की तरफ से यानी मिनिस्ट्री ऑफ पब्लिक हेल्थ की तरफ से ये बताया गया कि फीफा वर्ल्ड कप के मैच के दौरान लगभग सौ क्लिनिक को दोस्तों तैयार कर दिया गया है स्टेडियम के आसपास। यानी दोस्तों जितने भी वहाँ पर स्टेडियम वगैरह हैं लगभग सौ क्लिनिक को तैयार किया गया है, बनाया भी गया है और बहुत सारे वहाँ क्लिनिक पहले से भी थे। किसी तरह का कोई भी दिक्कत खिलाड़ी को या फिर वहाँ के देखने वाले दर्शक को या किसी भी शख्स को किसी तरह का प्रॉब्लम होता है तो तुरंत ही उनका इलाज किया जा सके, इसको लेकर इंतजामात वगैरह की गई हैं। अगली अपडेट दोस्तों आ रही वो डिपार्टमेंट ऑफ मेट्रोलॉजी की तरफ से आ रही है, यानी मौसम विभाग की तरफ से। तो कतर के मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से दोस्तों सभी के वार्निंग दी गई है कि हवाएं काफ़ी तेज़ चलने वाली हैं और समुद्र किनारे लहरें काफ़ी तेज़ उठने वाली हैं। तो सभी जो लोग भी समुद्र किनारे रहते हैं या बीच के आसपास आप लोग जाते हैं तो आप रात के तौर पे ख़ास तौर पे बोला गया है कि एक से लेकर तीन फीट तक जो लहरें हैं वो उठ सकती है। तो बीच के किनारे शाम में रहने के लिए हम लोगों को मना किया गया है और हवाएं काफ़ी तेज़ चलने की संभावना है और मौसम में काफ़ी तब्दीलियाँ आने वाली है, क्योंकि दोस्तों आप लोगों को पता है कि मौसम बदलने वाला है, ठंड आने वाला है। इसी को लेकर दोस्तों मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया है। अगली अपडेट की ओर साथ में चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही पब्लिक अथॉरिटी ऑफ अशगाल की तरफ से आ रही। तो पब्लिक अथॉरिटी ऑफ अशगाल की तरफ से साथियों के रास्ते को बंद करने का अनाउंसमेंट किया गया है। बताया ये जा रहा है कि जो इंटर जो इंटरसेक्शन है ओमार बिन अल खतीब स्ट्रीट और जो पड़ता है अल जुबरा स्ट्रीट, दोनों बोथ डायरेक्शन को तीस सितंबर से लेकर सात अक्टूबर तक दो बजे रात से लेकर आठ बजे सुबह तक दोस्तों ये बंद रहेगा और एक अक्टूबर से लेकर आठ अक्टूबर तक दो बजे से लेकर सुबह छः बजे तक बंद रहेगा। रिकंस्ट्रक्शन का काम वहाँ पे काम है, यानी दोस्तों कंस्ट्रक्शन वगैरह का काम है।
तो इसी को लेकर वो रास्ते को बंद किया जा रहा है। तो जो भी इस रास्ते से आप लोग जाने वाले थे तो 30 अक्टूबर से लेकर 8 अक्टूबर तक कोशिश कीजिएगा आप लोग इस रास्ते से ना जाएं, रास्ते को चेंज कर लीजिएगा या फिर पता कर लीजिएगा वहाँ पे जाने के बाद, ताकि आपको वहाँ पे जाने के बाद परेशानी ना उठानी पड़े। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है साथियों वो आ, वो साथियों बहुत ही बड़ी खबर है। वैसे दोस्तों ये खबर तो इंडिया से आ रही, पर मैं दोस्तों आपको बता देता हूँ, इंडिया में एक बच्चे को मार दिया गया है। दोस्तों सरकारी स्कूल में एक टीचर के द्वारा एक, एक वहाँ बच्चे को मारा गया, इसलिए मार दिया गया क्योंकि वो स्पेलिंग मिस्टेक किया था, यानी कुछ लिखने कहा गया होगा जिसकी वजह से वो बच्चा नहीं लिख सका, जिसके वजह से इसे मार दिया गया। साथियों बच्चे का नाम है निखिल दोहरे, वो छोटी जाति का था। अब दोस्तों उसे बात यहाँ पे छोटी और बड़ी जाति का दोस्तों बात उठ के सोशल मीडिया पे काफ़ी ज़्यादा फेमस हो रहा है। इसके बारे में यदि डिटेल्स आपको पढ़ना है, गल्फ टाइम्स का ऑफिशियल वेबसाइट जब आप खोलोगे तो नीचे जब स्क्रॉल डाउन करोगे तो ये खबर आपको दोस्तों मिल जाएगी। ये बच्चा मात्र सात से आठ साल का था, जिसे वहाँ पर मारने की वजह से मौके पर ही मौत हो गई। अगली अपडेट दोस्तों जो आ रही साथियों वो बहुत ही बड़ी खबर है। साथियों सफारी के तरफ से एक प्रमोशन को लॉन्च किया गया जिसे कहा गया गो ग्रीन ग्रो ग्रीन। अब दोस्तों इसे लॉन्च करने का रीज़न ये है ताकि लोगों के अंदर जागरूकता किया जा सके कि लोगों को पेड़ पौधे लगाने चाहिए, नेचर को कैसे बचाया जा सके। जैसे कि दोस्तों वहाँ पे लोगों को बहुत सारे सीड्स वगैरह बाँचे बांटे गए लगाने के लिए, जैसे कि दोस्तों को, कोकुम्बर का plant, chilli plant, tomato plant, neem plant, Indian tulsi, moringa plant और बहुत सारे जो पेड़ पौधे की बीज होते लोगों को बांटा गया और उसके बारे में बताया गया ताकि कतर जो है ग्रीन पूरा रह सके। तो ये कुछ अपडेट्स थी दोस्तों, कुछ खबरें थी जो कि कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पर। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक।